मूदी जी करते वाह वाह आ गए, काते भी फूल बन के तेरी राह आ गए, आतंक बादियों तुम्हारी खैर नहीं है, शाहों के सहन साह अमिसाह आ गए, मैं चाहता हूँ कि सविस्ता बिर्जेश जी, मैं चाहता हूँ कि एक जोर दार तालिया हो जाएं, सविस्ता बिर्जेश देश की बीरस की बड़ आपके विद्याले में पहली बार यहाँ पराई हूँ, मंच असीन सभी विद्वजनों को पर्लाम करती हूँ, आप सब को नमन करती हूँ, एक बात और बता दो कि हम वीर रस्वालों के लिए तालिया खुराक होती है, और तालिया भी ऐसी मद बजाएगा कि हमको लगे कि हम कवितापाट कर रहे हैं, और लोग खहनी खा रहे हैं, तो तालियों में भी जोर होना चाहिए, क्यों हम कवी तालिया मांगते हैं, चार पंक्तियों के माध्यम से बताना कहती हूँ, अजब ही आभी आपने बताया, रगवशी है हम, बस इसी बात को आगे बढ़ाते हो, सु और आप सब का कि तालिया मंगती हूँ, सुनिएगा, कि न तुम हिंदू मुझे लिखना न मुसलमान लिख देना, अगर लिखना जुरूरी हो, मुझे इंसान लिख देना, और न वेदों की रिचाएं, और न खुरा की आयत को, कफन परमीत मेरे सिर्फ हिंदूस्तान मैं कह रही थी, बात तालियों की चल ले थी, मेरा मन कर रहा है, एक सचे मुसलमान के हैसिया से, चार पंक्तिया देती हूँ, और बताती हूँ कि मैं कविता में तालिया, क्यों हम सब आप से मांगते हैं, सुनिए, कि राम मंदिर की नोसर जना चाहिए, आसूरी वंश की वर गर्जना चाहिए, धीमी ताली तो बकरी की में में लगे, और सिंग हो तो हमें गर्जना चाहिए, सिंग हो तो हमें गर्जना चाहिए, और अभी कुछ दिन पहले, कभी हमारे मंदिरों पर हमला हुआ, कभी हमारी दरगाहों पर हमला हुआ, तो कहीं दिल आहत हुआ, लोगों ने बहुत कुछ आतंगवादियों को लिखा लेकिन हम आश्यावादी कभी है चार पंक्तियां देती हूं कि आतंगवादियों को चुनोती स्वरूप इस विध्याले से कि जो मन में आये तोड़ो हमारे हिंदुस्तान को तुम मिटा नहीं पाओगे क्यों नहीं मिट आप आओगे चार पंक्तियां सुनिएगा कि एक एक अक्छर दानियत करेगा कवी भारत में अक्छरों का ग्राम बन जाएगा और कहां तक विध्वन से करेगा वो मंदिरों का घर घर रगुनात धाम बन जाएगा और नाग पंचमी को दूध जिसने पिलाया तुझे कालिया के फन पे वो शाम बन जाएगा और बाबर गजन वी के अनुयाई बन यदि बच्चा बच्चा मेरा शीरी राम बन जाएगा मेरे ख्याल से जो लोग पीछे बैठे अगर थोड़ा आगे आजाए तो बहुत अच्छा रहाएगा सब लोग आगे आजाएए मैं निवेदन करूँगी आप सब सब आगे आजाएए थोड़ा आगे आजाएए जितनी ज्यादा परदान जी सब को लेके आगे आजाएए आप हटके न रहिए सटके रहिए जी देखें कभी संबेलन श्रोता और कभीयों के भी जो है कुछ पल सब आगे बढ़ते हूं बात अभी आई कि आतंकवाद देश से खत्म क्यों नहीं हो रहा हुआ उसका कारण है कि हमने आतंकवादियों को तो सजा दी लेकिन कुछ लोग ऐसे भी देश में थे जो आतंकवाद का समर्थन कर रहे थे लेकिन हमने उनके लिए कुछ नहीं किया सविधान में एक छोटे से संशोधन की मांग करती हूं और अगर लगे कि यही आतंकवाद का हल है तब आपकी तालियां चाहती हूं पंक्तिया सुनिएगा कि कौन मेरा अपना है कौन है पराया यहां फिर से घरों की जी तलाशी होनी चाहिए और मित्र जो हमारा बने हम से गले जो मिले बंदो हमारा विश्वासी होना चाहिए और महफूज मत्रा आयोदय वदरगाह और महफूज मेरी काशी होनी चाहिए और अवजल संग इस देश में विराज माने उसके चहेतों को भी फासी होनी और एक रशना देती हूं मैंने कहा, मैं एक शब्द पकड़ती हूँ और उसी पर अपनी कविता कहती हूँ, आदरी आपने रगवश की बात की, मेरा भी मन कर रहा है, मैं छत्रियों परी कुस नहूँ, और आपको देख कर रहा है, तो अधी दिल कर रहा है, मतलब अगर कुल मिलाकर राजिस्थान का इ इतिहास दिया गया, उद्वो का इतिहास नहीं दिया गया, हमारे देश में ये बताया गया, कि अकबर इस दे ग्रेट मीना बाजार लगाता था आगरे में, और ये बाजार तीन महीने के बाद बंद हो गया, लेकिन किसी ने ये नहीं बताया कि ये बाजार क्यों बंद हो मैं इत्तिहास का एक ऐसा वरक खोलती हूँ जिसके बारे में बहुत ही कम लोग जानते हैं आये नमन करती हूँ उस राजकुमारी को जिसने ये मीना बाजार बंद कराया सुनिएगा एक छोटी सी रचना और समय अपने आने वाले कभियों को कि कथा है जब भारत में मुगलों का जहंडा फैराता था दिली का एक बाश्या मीना बाजार लगाता था राजपतानी इस तरियों को जबरन महां बुलाता था पराधीन राजाओं का सर लजजा से जुग जाता था कि दुश शासन हस रहा और अरजुन का पारुश सोया था इ एक दिन इन बाजारों में आई थी एक सुंदर बाला अजै भी या वीर्रस का कवी श्रेंगाष्क कैसे लिखता है देखियेगा कि एक दिन एक गाना आधा मैं चोली के पीछे क्या है चुद्री के नीचे क्या है गोर श्रेंगा लिख लिख लग ऑँ और बता स्च Yum. की एक वक्षों पर नारंगी आचल जब लहराता था अरे मानो मंदिर पर जैसे भगवा जंडा लहराता था कि मंदिर की ये दिविजोत निर्भय हो खदम बढ़ाती थी किन्त विवेक ऐसा था कि हर आहट पर जाती थी कि पड्मिनियों की वल्शस्ती सुक्वैबो नहीं लुभाता था बार बार सुधियों में उसके चिता कबिस्तर आता था एक नखाप पोश मानो उसके पीछे पीछे था घूम रहा उसके रूप लावने को नैनों से अपने चूम रहा एक खेमे के भीतर उसने नारी को है खीच लिया मानो किसी भेडिये ने हिरनी को कर में भीच लिया बाहों में आकर हिरनी पल में वहाँ शेरनी बनी बाहों में आकर नारी फिर मैशासुर मरदनी बनी बीना गवाय समय हाथ में उसने सुनो कटार लिया फिर दुश्मन की छाती पर पंजों से है प्रहार किया दुश्मन की छाती पर सिंगनी के पंजे की चोट पड़ी देश अत्रु की पीडा से गिर कर धर्ती पर लोड गई सीने पर फिर पैर रखा गर्दन पर रखी कटारी है लगता है रचंडी बनकर दुर्गा वहाँ पधारी है अरे दोनों चितवन मिले क्रोट से धर्ती मा चिलाई है अरे लगता है तिर कूट छोड़कर शेरा वाली आई है इनोच लिया प्रका नखाब राणी को आया चकर था उस नखाब के पीछे देखा वो तो राजा अकबर था बोली राणी समझ गई तेरा मीना बाजार यहां इसके पीछे कामुकता का चलता है व्यापार यहां बोला अकबर रानी तुझको सारे सुक्वे भो दूंगा प्रेम तुझे इतना दूंगा हिर्दे की गागर भर दूंगा प्रेम शब्द सुनकर रानी ने फिर से अट्टा हास किया कि प्रेम तुम्हारी कूट नीत है कैसा ये परहास किया विलेंटाइंडे मनाया जाता है अब भारती प्रेम देखिएगा कि रानी बता रही है कि प्रेम शब्द सुनकर रानी ने फिर से अट्टा हास किया प्रेम तुम्हारी कुट नीथ है कैसा ये परिहास किया प्रेम हमारी भारत में है मीरा का दिवानापन प्रेम कनहिया की बंस प्रेम मोग्रे के जैसा है खुशो तो महकाता है और अगर रूठे खुद का एसास नहीं करवाता है एक जनम का नहीं प्रेम तो साथ जनम का नाता है प्रेम मेरा पत के घर से शम्शान भूमी तक जाता है और प्रेम कठिन प्रमे कि जिसका अपर मेहर कोड लगा और राष्ट प्रेम के आगे ये सिंदूर भी हमको गौड़ लगा कि सुनक पर नारी का हम इतिहास तुझे बतलाते हैं एक अकेले बानी और पूरी मुगल सेना श्रागत है रूची डुवेदी स्वागत करते हैं श्रागत करते हैं काल चक्र को हम अपनी इक्षा नुसार चलाते हैं पन्ना बंकर देश प्रेयम पर सुद्की भेट चढ़ाते हैं एक अकेले तिनके से रावल को मार गिराते हैं और मेरे चरलो की रज से ये बाख स्वासित होते हैं अरे तुम क्या हो अकपर हम से यम राज पराज जित होते हैं और अब अपना पर्चा देती है सुझेगा कि ये राज कुमारी कौन थी कि मेवार सुता हूँ जो वीरों की जन भूम कहलाता है खत्रे में हो लाज देश की बच्चा लड़ने आता है कल्यानी का बेटा तैमूरों को मार भगाता है अंगारों से खेलू तो सुन जोहर वो कहलाता है कि हमने सत्रा बार का जन भी तेरा यहां ख़देडा है सोला बार तुम्हारा गोरी पकड़ पकड़ कर छोड़ा है समराड सिकंदर का हमने ही यहां कार भी तोड़ा है खिलजी की गंदी चालों की गर्दन को यहां मरोडा है अरे तेरी गंदी चालों को मैं आज मसल कर रख दूँगी अरे मैं सूर वंश की छत्राणी इतिहास बदल कर रख दूँगे कि सूर किरण है नाम हमारा लाज हमारा गहना है पर्चे दे रहे हैं कि सूर किरण है नाम हमारा लाज हमारा गहना है सांगा का नाम सुना होगा अकबर वो बाबा अपना है सांगा की पोती को अब इतिहास नया एक रशना है खूं से तेरे बाबा के घावों पर मरहम रखना है और एक बिंद उठाती हूँ, हल्दी घाटी का नाम हल्दी घाटी क्यों पड़ा, वहाँ ने हल्दी पाई जाती थी, ना पीले मकान थे, तब पंग्जा कहती हूँ, सुनिएगा, कि सूरे किरण है, नाम हमारा लाज हमारा गहना है, सांगा का नाम सुना होगा, अकबर वो ब देगा, कि थर थर का पुठा अकबर बोला माता उपकार करो, यह जितनी आसुरी शक्तिया है, बहुत डरफोक होती है, सुनिएगा, कि थर थर का पुठा अकबर बोला माता उपकार करो, प्रांच दान मुझको देदो मेरा भी कुछ उत्धार करो, सुत का हर अप्रा छमा ए कि शर्णा गत्की रख्शा करना भी परिपाटी है किन्ट शर्थ है भारत में कलसे व्यभिचार नहीं होगा अरे कल से आगरे में कोई मीना बाजार नहीं होगा नहीं होगा नहीं। और अंतिम पंग्तिया देते वे अपनी वाड़ी को विराम देती हूं कि धन नहरानी तूने बाजारों को बंद कराया है पर नारी ने खुद अपना देखो बाजार लगाया है त्याग दया ममता करना को हमने है बदनाम किया वैभों के पड़े पर खुद की सुन्दरता नीलाम किया और पच्छवा की मंचली हवा में पुर्वा का घुंगट भूल गई और सारगर के खारे पानी में पंगट कातट भूल गई जैहन पंदेव